हेलो दोस्तों, आज मैं फिर से आ चुका हूँ न्यू वीडियो लेके और आज की वीडियो में हम एक न्यू वैरायटी लेके आया हूँ। और इस वैरायटी है आपको हमारे इधर कलकत्ता में बोला जाता है tohfa Apple Ber के नाम से बोला जाता है। और इसका जो ओरिजिनल जो नाम है वो है आपका golden apple bear, जो येलो टाइप का होता है ये देखने में। और किसान साथियों, हम इसका मिठास के बारे में बात करें तो ये आपको खट्टा मीठा दोनों ही लगेगा। और ये आपको वेट के बारे में हम बात करें, एक एक फ्रूट का जो साइज़ आएगा उसका जो साइज़ है वो आपको कम से कम सौ ग्राम के ऊपर इसका साइज़ होता है। जो green Thai green apple bear रहते हैं उससे भी बहुत ही बढ़िया इसका साइज़ होता है। और फ्रूट जो ये प्लांट में पकड़ने का जो मात्रा है वो आपको ग्रीन एप्पल बेर से कहीं गुना ज़्यादा है। और देखिए, हमने जो प्लांट लगा के रखा है ये पहले साल में ही इसमें जो फ्रूट पकड़ा हुआ है कम से कम एक एक पेड़ से आपको चालीस पैंतालीस किलो आराम से इसमें फ्रूट हमारी निकल जाएगा, देख सकते हो। ये बिल्कुल पूरा न्यू वैरायटी है और ये फ्रूट मार्केट में बहुत ही अच्छा खासा अभी डिमांड है। ये अभी सत्तर अस्सी रुपये किलो हमारे इधर बिक रहा है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा इसमें से मुनाफा हो सकता है। आप भी इस प्लांट लगाएंगे तो देखिए, और ये बहुत ही एक बेहतरीन वैरायटी है। इसमें कितना फ्रूट आया है अभी मैं बहुत सारे प्लांट आपको दिखाऊंगा। हमारी जो प्लांट लगा हुआ है ज़्यादातर प्लांट में आपको इसी तरीके से आपको फ्रूट देखने को मिल जाएगा। लेकिन इसको जो नेम है वो आपको ज़्यादातर बुलाया जाता है tohfa Apple Ber के नाम से ही जाना जाता है हमारे इधर कलकत्ता में। और इसमें देखिए कितना ज़्यादा इसमें फ्रूट पकड़ा हुआ है। और ये अभी जो अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये बिल्कुल मैच्योर नहीं हुआ है। ये जब मैच्योर हो जाएगा देख सकते हो गोल्डन कलर टाइप का आ जाएगा और ये बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। और खट्टा मीठा होने की वजह से ही इसका खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और मार्केट में इसलिए इसका डिमांड है। अभी मैं एक फ्रूट आपको तोड़ के मैं दिखाया, ये फ्रूट अभी तक मैच्योर नहीं हुआ है, देख सकते हो। और हम प्लांट पूरा all over India plant delivery करते हैं। कोई भी भाई को इसका प्लांट चाहिए, ओरिजिनल प्लांट हमारे पास से ले सकते हो, हमारी नर्सरी कोलकाता वेस्ट बंगाल में। आप चाहो तो हमारी नर्सरी पे आके विजिट भी कर सकते हो, करके आप प्लांट देखने के बाद लेना, ठीक है। ये देखिए, और इसका जो ज़्यादातर फ्रूट आप देखोगे कि पूरा अंगूर की तरह एक एक डाली में गुच्छे गुच्छे में इसमें फ्रूट आया है।
हम इसी मदर प्लांट से बहुत सारी प्लांट तैयार करके रखा है सेल करने के लिए। और इसका जो फ्रूट है वो बहुत ही टेस्टी होता है। आप आइए, खाइए, देखिए, उसके बाद ही आप प्लांटेशन कीजिए। ये ग्रीन एप्पल बेर से बहुत ही बेहतरीन वैरायटी है ये। देखिए पूरा जो मिट्टी में जो डलिया पड़ा हुआ है उसमें भी इसमें फ्रूट आ चुका है। और इसका साइज़ देखो, सौ ग्राम के ऊपर साइज़ होगा। आज की डेट के बारे में हम बात करें तो आज है दिसंबर महीने का सत्रह तारीख और इसी डेट में देख सकते हो मैं जो प्लांट आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हो इसमें कितना ज़्यादा इसमें फ्रूट लगा हुआ है। और जितना भी एप्पल बेर का जो भी वैरायटी है, आपको सबसे पहले जो मैच्योरिट हो जाता है वो आपको यही वैरायटी है जो tofa Apple Ber है। देख सकते हो ये सबसे पहले ये मैच्योरिट हो जाता है। इसमें बहुत सारे फ्रूट ऐसे भी है जो मैच्योरिट होने की आसपास आ गया है। और ये आपको पूरा गोल देखेगा, पूरा राउंड होता है और एप्पल की तरह ही होता है ये, देखिए। और जो थाई ग्रीन एप्पल बेर रहते हैं वो थोड़ा सा लंबा ही रहते हैं, नीचे टाइप का अंडे जैसे, लेकिन ये थोड़ा सा पूरा गोल होता है, जीरो टाइप का। तो ये देखने में बहुत ही ख़ास है, खाने में भी टेस्टी है और न्यू वैरायटी है, खाने में बहुत ही सबसे बेहतरीन भी बोल सकते हो आप इसको। तो ये मार्केट में बहुत ही अच्छा खासा डिमांड है इसका। और जो भी भाई लोग चैनल पर नया हो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि ऐसे बहुत ही अच्छे अच्छे अपडेट आपको मिलते रहेगा सबसे पहले। और सबसे पहले आप ऐसी अच्छी अच्छी वैरायटी का खेती भी कर सकते हो। हमारे साथ जुड़े रहिए। ऐसे बहुत ही बेहतरीन वीडियो हम लेने की ले आने की कोशिश करेंगे आपको सामने। पूरा ऑल ओवर इंडिया हम प्लांट डिलीवरी करते हैं। आप चाहो तो घर बैठे ऑनलाइन प्लांट मंगवा सकते हो। हम बाय ट्रेन भी आ, प्लांट सप्लाई करते हैं और ट्रक से भी हम आ, प्लांट सप्लाई करते हैं। और एप्पल बेर का जितना भी वैरायटी है वो सारा का सारा वैरायटी का प्लांट हमारे पास अवेलेबल ही है। और ये जो प्लांट अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस प्लांट जो नया प्लांट है ये बिल्कुल मार्केट में।